सबसे पहले इस टाइटल को समझते हैं, Blaring रेड। देखो ये जो शब्द है blare, B L A R E, इसका मतलब होता है एक तरीके का लाउड नॉइस। रेड, ये रेड का मतलब है कोई खतरे का सूचक है ना। हम जो रेड है ना इसको खतरे के निशान के रूप में प्रयोग करते हैं, खतरे के सूचक के रूप में। तो यहाँ पे क्या है एक तरीके का जिसे हम लाउड नॉइस कह सकते हैं और जो खतरे का सूचक है। तो यहाँ हम बात करने वाले हैं कम्युनल वॉयलेंस के बारे में। अभी हाल ही में उदयपुर में जो घटना हुई जिसमें कन्हैया लाल की जो है हत्या कर दी गई, तो ये जो घटना है ये एक तरीके से इसके लिए कहा गया है Blaring red. The Udaipur killing marks का मतलब है चिन्हित करना किसी चीज़ को, a turn for the worse. तो उदयपुर की ये जो किलिंग है, उदयपुर में ये जो हत्या हुई कन्हैया लाल की, ये किस बात को चिन्हित करती है? A turn for the worse in the communal situation, कि जो सांप्रदायिक सिचुएशन है, जो सांप्रदायिक स्थिति है भारत में, उसमें एक और मोड़ देखने को मिला है हमें, और ये मोड़ बहुत ही बदतर सिचुएशन के लिए है, यानी कि अब सिचुएशन और भी ज़्यादा बदतर हो सकती है। The gruesome killing of Kanhaiya Lal in Udaipur. Gruesome का मतलब होता है बहुत ही भयानक। Killing of Kanhaiya Lal in Udaipur in Rajasthan, तो राजस्थान में उदयपुर में कन्हैया लाल की बहुत ही भयानक तरीके से ये जो हत्या की गई बाय टू पर्सन्स, दो व्यक्तियों के द्वारा। ये हु आया है इन दो व्यक्तियों के लिए ना। हु हैव अपेरेंटली, अपेरेंटली का मतलब होता है कि प्रथम दृष्टया जो आपको सच प्रतीत होता है ना उसको बोलते हैं अपेरेंटली ना, कि भाई प्रथम दृष्टया देखने पे ऐसा लगता है। Who have apparently acted in defence of their Islamic faith. अब यानी कि इन दोनों व्यक्तियों ने जिन्होंने कन्हैया लाल की हत्या की, प्रथम दृष्टया ऐसा प्रतीत होता है कि इन्होंने ये काम किया इन डिफेंस ऑफ, के बचाव में, की सुरक्षा में, देयर इस्लामिक फेथ, यानी कि उन्होंने कन्हैया लाल की हत्या की अपने इस्लाम का उनका जो विश्वास है उसकी रक्षा के, उसकी रक्षा में या उसके बचाव में। अब ये जो घटना हुई है has far from offering, offer का मतलब प्रदान करना, any reassurance to their community. Far from का मतलब है कहीं अधिक, far from offering any reassurance to their community. तो इस घटना ने उनके समुदाय को आश्वस्त, आश्वासन प्रदान करने की बजाय, यानी कि आश्वासन से कहीं दूर, made it even more vulnerable. इस घटना ने उनकी कम्युनिटी को क्या किया है, और ज़्यादा वल्नरेबल बना दिया है। वल्नरेबल का मतलब होता है बहुत ही कमज़ोर स्थिति में होना, बहुत ही नाजुक स्थिति में होना। तो कुल मिला के उनकी कम्युनिटी को इन दोनों व्यक्तियों ने कन्हैया लाल की हत्या करके और भी ज़्यादा नाजुक स्थिति में पहुंचा दिया है। The manner in which the violence was captured on camera, कि भाई जिस तरीके से ये जो हिंसा की घटना हुई, ये जो किलिंग हुई, इसको क्या किया गया, कैमरे में कैद किया गया। एंड सर्कुलेटेड, और कैमरे में कैद करने के बाद इस घटना को सर्कुलेट किया गया है ना, उस वीडियो बनाया गया, उसको जो है इधर उधर जो है शेयर किया गया। The premeditated nature of the murder itself, कि ये जो हत्या की गई इसकी प्रकृति कैसी थी, प्री मेडिटेटेड। प्री मेडिटेटेड का मतलब होता है जो पहले से सोच विचार के किया जाए। तो कुल मिला के ये हत्या पूरी प्लानिंग के साथ की गई। And the celebration that followed, और हत्या के बाद में जो उत्सव मनाया गया, फॉलो का मतलब है किसी घटना के बाद आप कुछ करते हो, and the celebration that followed, और ये जो उत्सव मनाया गया इस हत्या के बाद में, ये सारी की सारी घटनाएं all point to the peak. Peak का मतलब होता है शिखर, ऑफ अ कम्युनल वॉल्केनो। तो ये सारी बातें किस ओर इशारा करती हैं, ये सारी बातें इस ओर इशारा करती हैं कि एक सांप्रदायिक ज्वालामुखी का शिखर हमें भारत में देखने को मिलता है ना, कि भाई ये जो सांप्रदायिक हिंसा चल रही है, सांप्रदायिक बातें, सांप्रदायिक सिचुएशन जो चल रही है, तो ये जो सांप्रदायिक ज्वालामुखी है ये ऐसा लगता है मानो बिल्कुल शीर्ष पे पहुंच गया है। That India has climbed up, climb up का मतलब है ऊपर चढ़ना। थ्रू अ रिलेंटलेस, रिलेंटलेस का मतलब होता है बिना थके लगातार, कैंपेन का मतलब है अभियान, ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज। तो ये जो सांप्रदायिक ज्वालामुखी हमें देखने को मिल रहा है ना, यानी कि भारत इस ज्वालामुखी के ऊपर किस तरह से चढ़ गया है ना, थ्रू किस माध्यम से, अ रिलेंटलेस कैंपेन। भारत में हमें लगातार जो है अभियान देखने को मिले कई पॉलिटिकल पार्टीज के। एंड अ कोहॉर्ट, कोहॉर्ट का मतलब है ग्रुप, समूह, and a cohort of pathetically, and a group of pathetically का मतलब है कि भाई आप कह सकते हो कि बहुत ही बुरा है ना, बहुत ही बुरा, वेरी बैड, cohort of pathetically irresponsible television anchors, कि जो मीडिया की अगर हम बात करें तो कई टेलीविज़न एंकर हैं, उनकी जो रिपोर्टिंग है वो बहुत ही बुरी रही है, यानी कि उन्होंने बहुत ही इर्रिस्पॉन्सिबल तरीके से इन सांप्रदायिक घटनाओं को प्रस्तुत किया है। तो इसके कारण भी ये जो सांप्रदायिक ज्वालामुखी है ये अपने बिल्कुल पीक पे पहुंच गया। The Rajasthan police have acted with alacrity. Alacrity का मतलब होता है तत्परता के साथ आप कोई एक्शन लेते हो ना, तुरंत, इमीडिएटली। तो राजस्थान पुलिस जो है उसने क्या किया है, बड़ी ही तत्परता के साथ जो है इस घटना के ऊपर एक्शन लिया है। एंड अरेस्टेड द क्रिमिनल्स, और इन क्रिमिनल्स को, इन अपराधियों को जो है गिरफ्तार किया। हुज ट्रायल, ट्रायल का मतलब होता है सुनवाई, एंड पनिशमेंट दंड, must be quick and exemplary. Exemplary का मतलब है एक तरीके से उदाहरण प्रस्तुत करना, है ना, उदाहरण सेट करना। यहाँ पे एडिटोरियल बताता है कि भाई इनकी जो सुनवाई हो और इनको जो दंड मिले वो जल्द से जल्द होना चाहिए और इस तरह से होना चाहिए कि ये एक उदाहरण प्रस्तुत करे, यानी कि आगे कोई इस तरह से करने की हिम्मत ना करे। The state deserves credit for swift, swift का मतलब है तेज़ी से, है ना, स्विफ्ट एक्शन, कि राजस्थान सरकार ने ये जो तेज़ी के साथ जो एक्शन लिया उसके लिए राजस्थान सरकार जो है इस बात का क्रेडिट डिजर्व करती है ना, यानी कि राजस्थान सरकार की इस बात के लिए प्रशंसा की जानी चाहिए। ऑल्दो, यद्यपि, the police should have been, देखो should have plus V three, इसका मतलब है ऐसा होना चाहिए था। Although the police should have been alive to the threat, alive का मतलब है बिल्कुल एकदम जीवित होना, बिल्कुल सजग होना। हालांकि एडिटोरियल आगे बताता है कि पुलिस को इस बात के प्रति पूरी तरीके से जीवंत होना चाहिए था। किस बात के प्रति? उस खतरे के प्रति फेस्ड बाय कन्हैया लाल, है ना, जो कन्हैया लाल ने फेस किया। Rajasthan chief minister Ashok Gehlot who has noted the deteriorating situation, deteriorate होने का मतलब होता है और ख़राब हो जाना, है ना। तो राजस्थान के जो चीफ मिनिस्टर है अशोक गहलोत, उन्होंने इस बात को नोट किया है, किस बात को, कि भाई जो सिचुएशन है वो लगातार ख़राब होती जा रही है। ऑफ कम्युनल हॉस्टिलिटी, हॉस्टिलिटी का मतलब है शत्रुता, कि लगातार सांप्रदायिक वैमनस्य देखने को मिल रहा है ना, लगातार सांप्रदायिक शत्रुता बढ़ रही है। In several parts of the country, देश के कई भागों में लगातार ये जो सांप्रदायिक शत्रुता है वो बढ़ रही है। राजस्थान के जो chief minister Ashok Gehlot has requested prime minister Narendra Modi, इन्होंने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी से जो है रिक्वेस्ट की है To issue an appeal for peace, कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो हैं एक जो है अपील करें पूरे देश से शांति बनाए रखने के लिए। The Bharatiya Janata Party on the contrary, contrary का मतलब होता है के उलट, है ना, मतलब एक तरीके से विरोधाभास में जब कोई चीज़ होती है ना तो उसके लिए हम बोलते हैं कॉन्ट्ररी। तो इसके उलट भारतीय जनता पार्टी ने हैज़ अक्यूज्ड, आरोप लगाया है द कांग्रेस, किसके ऊपर? कांग्रेस के ऊपर। इन राजस्थान, भारतीय जनता पार्टी ने राजस्थान में कांग्रेस के ऊपर आरोप लगाया है ऑफ अपीजमेंट। अपीजमेंट का मतलब होता है तुष्टीकरण करना किसी का, है ना, appeasement of a community. Bharatiya Janata Party ने कांग्रेस पर एक समुदाय को, समुदाय को संतुष्ट करने का या समुदाय के तुष्टीकरण का आरोप लगाया है। In a reference to Muslims, या किस कम्युनिटी का, भाई किस संदर्भ में बात कही है भारतीय जनता पार्टी ने कि भाई भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि ये जो कांग्रेस है राजस्थान में ये मुस्लिम्स को अपीज करने की कोशिश कर रही है ना, उनका तुष्टिकरण करने की कोशिश कर रही है। हु आर, अब यहाँ पे हु आया है मुस्लिम्स के लिए। Who are at the receiving end, receiving end का मतलब होता है कि आप प्राप्त करता हो किसी चीज़ के। Who are the receiving end of police violence and discriminatory, discriminatory का मतलब है भेदभावपूर्ण policy at the national level and in many states. तो कुल मिला के मुस्लिम्स के लिए कहा गया है कि भाई ये पुलिस की हिंसा के प्राप्त करता हैं और इनको रिसीविंग एंड पे होने का मतलब है कि भाई आपको ये झेलना पड़ रहा है, आपको ये चीज़ें प्राप्त हो रही हैं। इसके अलावा हम क्या देखते हैं मुस्लिम्स के प्रति? डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसी, कई तरह की भेदभावपूर्ण नीति है ना, राष्ट्रीय स्तर पर भी और कई राज्यों के स्तर पर भी। द उदयपुर किलिंग मार्क्स, कि भाई ये जो उदयपुर की घटना है किस बात को दर्शाती है? अ मेजर टर्न, कि एक बड़ा मोड़ हमें देखने को मिला है in the communal situation in India, कि भारत में जो सांप्रदायिक स्थिति है उसमें एक बड़ा मोड़ इस उदयपुर किलिंग से आया है। एंड कुड पोटेंशियली, कुड यहाँ पे आया है फ्यूचर पॉसिबिलिटी के लिए, पोटेंशियली का मतलब है संभावित रूप से, ट्रिगर का मतलब है शुरुआत करना, मोर सच वॉयलेंस, और ये जो उदयपुर किलिंग है संभावित रूप से आगे अन्य हिंसक घटनाओं की शुरुआत कर सकती है। No violence can be condoned, देखो कंडोन का मतलब होता है उपेक्षा करना किसी चीज़ की, है ना, जाने देना किसी चीज़ को। तो यहाँ पे एडिटोरियल कहता है कि भाई किसी भी तरह का जो वॉयलेंस है उसे आप उपेक्षित नहीं कर सकते ना, उसकी उपेक्षा नहीं की जा सकती। सैडली, अब ये काफ़ी दुखपूर्ण है, इन इंडिया, भारत में, Some of the arms of the state, arms of the state का मतलब हुआ राज्य से संबंधित कुछ प्रभावशाली व्यक्ति, है ना, कि भाई मान लो राज्य में ही, है ना, राज्य से संबंधित कोई ऑर्गेनाइजेशन है, उसके कोई प्रभावशाली व्यक्ति। Some of the arms of the state are among the perpetrators. Perpetrators का मतलब हुआ गुनहगार, दोषी। कि भाई दुखपूर्ण बात यह है कि राज्य से संबंधित कुछ प्रभावी लोग ही गुनहगार हैं। द क्लैमोर, क्लैमोर का मतलब है यहाँ पे शोर शराबा, फ्रॉम बीजेपी फॉलोअर्स, कि भाई जो बीजेपी के फॉलोअर्स हैं उनकी तरफ से एक शोर शराबा हमें देखने को मिलता है। क्या क्या चाह रहे हैं BJP followers? For collective punishment of Muslims, कि भाई सामूहिक रूप से ये जो मुस्लिम्स हैं इन्हें दंड दिया जाए। Which the parties governments in Uttar Pradesh, Madhya Pradesh and Assam for instance are doing anyway. यहाँ पे editorial बताता है कि भाई ये जो बात की जा रही है ना बीजेपी फॉलोअर्स के द्वारा कि कलेक्टिव पनिशमेंट जो है वो मुस्लिम्स को दिया जाए, तो यहाँ पे आगे editorial बता रहा है कि भाई यूपी, एमपी और असम में ऐसा हो ही रहा है, मतलब कई जगह हम देख रहे हैं कि मुस्लिम्स को कलेक्टिव पनिशमेंट दिया जा रहा है। तो कुल मिला के ये जो मांग है कलेक्टिव पनिशमेंट की ना बीजेपी फॉलोअर्स की तरफ से, हैज़ बिकम लाउडर, तो ये जो क्लेमोर है, ये जो शोर शराबा है, ये और भी तेज हो गया है। एडेड बाय, एड का मतलब होता है सपोर्ट देना, है ना, aided by the party's official policy. कुल मिला के ये जो शोर शराबा है कि भाई ये जो कलेक्टिव पनिशमेंट की बात की गई है ना, aided by the party's official policy, इसको क्या किया गया है, बीजेपी पार्टी की जो ऑफिशियल पॉलिसी है उसके द्वारा भी सपोर्ट प्राप्त है। फॉलोइंग द उदयपुर किलिंग, है ना, उदयपुर किलिंग के बाद इस तरह का शोर शराबा बीजेपी फॉलोअर्स की तरफ से देखने को मिला है कि भाई ये जो मुस्लिम्स हैं इनको कलेक्टिव पनिशमेंट दिया जाए। An uneven application of law, application का मतलब है लागू करना, किसी चीज़ का लागूकरण, अनइवन असमान, ऑफ लॉ कानून, has led to serious disenchantment among Muslims. Disenchantment का मतलब होता है मोह भंग हो जाना अमोंग मुस्लिम्स, कि हमने क्या देखा कि भाई अनइक्वल तरीके से कानून को लागू करना कारण बना किस चीज़ का, यहाँ पे लेड का मतलब है कारण होना, to serious disenchantment among Muslims, कि मुस्लिम्स के बीच में कानून के संबंध में जो है मोह भंग हो गया है, उसका कारण है कानून को असमान तरीके से लागू करना। While Hindutva violence is being promoted and protected by the state in several instances, instances का मतलब है घटनाएं।
जबकि हम क्या देखते हैं कि ये जो हिंदुत्व वॉयलेंस है इसे प्रमोट किया जा रहा है, इसे बढ़ावा दिया जा रहा है और इसको संरक्षण दिया जा रहा है राज्य के द्वारा। कई घटनाओं में हम क्या देखते हैं कि हिंदुत्व वॉयलेंस को जो है बढ़ावा दिया जा रहा है, प्रोटेक्शन दिया जा रहा है। Muslims have been at the receiving end of police high handedness. High handedness का मतलब होता है एक तरीके से सख्त कार्रवाई, कड़ी कार्रवाई। और मुस्लिम्स जो हैं वे इस बात के प्राप्त करता रहे हैं, किस बात के? ऑफ पुलिस हाई हैंडेडनेस, यानी कि पुलिस की कड़ी कार्रवाई उनके ऊपर हुई है। इवन when, यहाँ तक कि तब भी, when they seek, when they seek, seek का मतलब है प्राप्त करना है ना, when they seek legal remedies, कानूनी उपचार, फॉर ग्रीवेंसेस। ग्रीवेंस का मतलब है कि भाई आपके कष्ट क्या हैं, आपकी शिकायत क्या है ना, यानी कि मुस्लिम्स जब अपनी शिकायतों को लेकर कानूनी उपचार चाहते हैं तब भी उनके साथ क्या हुआ है, कई बार पुलिस ने सख्ती दिखाई है, है ना। तो कुल मिला के ये जो मुस्लिम्स के साथ हुआ है। और दूसरी ओर हम एक और क्या देखते हैं कि कई जगह हम देखते हैं कि हिंदुत्व वॉयलेंस जो है उसे राज्य के द्वारा प्रोटेक्शन दिया जा रहा है ना। तो यहाँ पे एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि ये ठीक नहीं है। A significant section of the citizenry losing faith and hope in the rule of law. A significant section कि भाई एक महत्वपूर्ण जो वर्ग है नागरिकों का, वो लगातार अपना विश्वास और आशा खोता जा रहा है in the rule of law, कि जो कानून का जो शासन है उस शासन में लगातार एक महत्वपूर्ण वर्ग जो है अपना विश्वास और उम्मीद खोता जा रहा है। इसके चलते क्या हो सकता है, कैन ट्रिगर केओस। केओस का मतलब है एक तरीके से ये जो डिसऑर्डर क्रिएट हो जाना है ना, अव्यवस्था क्रिएट हो जाना, can create chaos and anarchy का मतलब भी होता है अराजकता। तो क्या हो सकता है इसके माध्यम से अराजकता की स्थिति बन सकती है, है ना, केओस, एक कंफ्यूजन की स्थिति जो है निर्मित हो सकती है। दैट विल, हाँ, तो इसके माध्यम से क्या होगा यदि अराजकता की स्थिति निर्मित होती है तो that will self perpetuate at a huge cost. देखो परपेचुएट का मतलब होता है किसी चीज़ का जारी रहना, कीप गोइंग। और इस तरह की अगर सिचुएशन क्रिएट होती है तो that will self perpetuate at a huge cost to the nation. तो इसकी देश को एक बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी।
नीडलेस टू से, ये कोई कहने की ज़रूरत नहीं है, नीडलेस टू से कहने की आवश्यकता नहीं है। इनेमीज ऑफ द नेशन, कि देश के जो दुश्मन हैं, will be waiting in the wings. देखो इन द विंग्स एक फ्रेज है, वेट इन द विंग्स, इसका मतलब क्या होता है? जैसे मैं किसी के, किसी, अ, के बाद बारे में ये बात कहूँ कि वेट इन द विंग्स, इसका मतलब है कि आप अभी तो एक्टिव नहीं हो लेकिन आप बिल्कुल रेडी हो कुछ करने के लिए, बिल्कुल तैयार हो आप आगे आने वाले समय में कुछ एक्शन लेने के लिए, उसको बोलते हैं wait in the wings. Wait in the wings का मतलब हुआ कि आप अभी तो एक्टिव नहीं हो लेकिन आगे आने वाले समय में आप कोई एक्शन लेने के लिए पूरी तरीके से तैयार हो। तो देश के जो दुश्मन हैं वो बिल्कुल इंतजार कर रहे हैं टू टेक एडवांटेज, इस तरह की सिचुएशंस का फ़ायदा उठाने के लिए। Udaipur must act as a chilling. Chilling का मतलब है कोई भी ऐसी सिचुएशन जो आपको बहुत ही ज़्यादा डरा दे, आपको अंदर तक कंपा दे। टेल का मतलब है एक तरीके की, एक तरीके का कथानक, एक तरीके की कहानी। ऑफ कॉशन, कॉशन का मतलब है बहुत ही, अ, आप जो है सावधान हो जाओ, बहुत ही सतर्क हो जाओ, बहुत ही अलर्ट हो जाओ। तो ये जो उदयपुर की घटना है ये बहुत ही एक तरीके से आप कह सकते हो कि डरा देने वाली घटना है और यह एक अलर्ट के रूप में हमारे सामने होनी चाहिए। The BJP governments do not seem, seem का मतलब है प्रतीत होना, टू सी एनी मेरिट का मतलब है गुण, in observing constitutional niceties, constitutional nicety. देखो नाइसिटीज का मतलब क्या हुआ, नाइसिटी का मतलब हुआ यहाँ पर कि जैसे हम बोलें किसी भी सिचुएशन के बारे में अगर हम कहें कि भाई the niceties of a situation, इसका मतलब हुआ कि डिटेल्स, किसी भी सिचुएशन जो है उसके डिटेल्स, खास करके उससे जुड़े हुए जो है appropriate behaviour for that particular situation, कि कोई पर्टिकुलर सिचुएशन है उससे संबंधित अप्रोप्रिएट बिहेवियर, उसे हम कहेंगे नाइसिटीज, है ना, उससे जुड़े हुए डिटेल्स। तो जो बीजेपी सरकारें हैं वे ऐसा नहीं प्रतीत होती कि वे to see any merit in observe, observe का मतलब एक तरीके से पालन करना किसी चीज़ का, है ना, ऑब्जर्विंग कॉन्स्टिट्यूशनल नाइसिटीज, कि संवैधानिक रूप से जो उचित आचरण होना चाहिए उसको ऑब्जर्व करती हुई बीजेपी गवर्नमेंट्स नज़र नहीं आती। And equality before the law, संविधान के द्वारा जो इक्वलिटी बिफोर द लॉ की बात कही गई है ना, कानून के समक्ष समानता की जो बात कही गई है, इसको फॉलो करती हुई बीजेपी गवर्नमेंट्स नज़र नहीं प्रतीत होती है ना।
But the party must dial down, dial down का मतलब है रिड्यूस करना किसी चीज़ को, है ना, कम करना। इट्स डेंजरस कम्युनल फ्रेंजी, लेकिन बीजेपी पार्टी को क्या करना चाहिए, कम करना चाहिए। किस चीज़ को कम करना चाहिए? डेंजरस कम्युनल का मतलब हुआ सांप्रदायिक, और ये जो शब्द आया है फ्रेंजी, इस फ्रेंजी का मतलब होता है uncontrolled and excited behaviour, uncontrolled and violent behaviour. तो ये जो सांप्रदायिक अनियंत्रित हिंसक व्यवहार है, इस, ये बहुत ही खतरनाक है और इसे बीजेपी पार्टी को कम करना चाहिए। सो दैट, ताकि द वेरी नेशन, कि वो राष्ट्र, दैट इट अवाउडली प्रोक्लेम, अवाउडली का मतलब होता है शपथपूर्ण तरीके से, प्रोक्लेम का मतलब है घोषणा करना, टू प्रोटेक्ट, ताकि जिस देश को बीजेपी शपथ पूर्वक प्रोटेक्ट करने का, प्रोटेक्ट करने की घोषणा करती है, डज नॉट फॉल इनटू, देखो फॉल इनटू का मतलब होता है गिरना, किसी चीज़ का पतन होना, गिरावट आना, कि वह देश जो है कहीं गिर ना जाए, किस चीज़ में ना गिर जाए, इनटू अ कॉल्ड्रॉन। देखो कॉल्ड्रॉन का मतलब होता है एक ऐसी सिचुएशन जो कि अनस्टेबल है और बहुत ही खतरनाक है। ऑफ एंडेमिक, और इस एंडेमिक का मतलब होता है स्थानिक, स्थानिक का मतलब होता है किसी पर्टिकुलर क्षेत्र में, उसके लिए हम बोलते हैं endemic violence. Does not fall into a cauldron of endemic violence, यानी कि ये जो सांप्रदायिक घटनाएं हैं ये बहुत ही खतरनाक है और इनको रोकने का प्रयास बीजेपी को करना चाहिए, नहीं तो कि वह नेशन जिसको शपथ पूर्वक प्रोटेक्ट करने की घोषणा बीजेपी करती है, ऐसा न हो कि वह राष्ट्र जो है एक अनस्टेबल या डेंजरस सिचुएशन में चला जाए, है ना, एक स्थानिक वॉयलेंस जो है क्रिएट हो जाए, है ना, कॉल्ड्रॉन ऑफ एंडेमिक वॉयलेंस। तो इसका मतलब हुआ, कॉल्ड्रॉन का मतलब मैंने आपको बताया कि भाई कोई भी ऐसी सिचुएशन जो कि अनस्टेबल है या फिर डेंजरस है, बहुत ही खतरनाक है। एंडेमिक का मतलब हुआ एक किसी पर्टिकुलर स्थान में, किसी पर्टिकुलर क्षेत्र में। तो एक भारत का एक जो पर्टिकुलर क्षेत्र है वो जो है हिंसा, वो जो है एक अनस्टेबल हिंसा के क्षेत्र के रूप में न तब्दील हो जाए।